आज हम बनाएँगे अपनी बहुत ही स्पेशल डिश stuffed tomato, जिसको मैंने नाम दिया है लाजवाब टमाटर। जब भी आपके घर पे कोई गेस्ट आने वाला हो तो आप इसको बनाइए। आप इसको बना के जब डाइनिंग टेबल पे लगाएँगे तो एकदम रेस्टोरेंट वाला लुक आने वाला है दोस्तों। सभी लोग सारी सब्ज़ियाँ छोड़ के इसी पे टूट पड़ने वाले हैं दोस्तों। ये मेरा वादा है आपसे। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही आसानी से बन जाती है ये। हेलो दोस्तों, मैं jyoti maurya, आप देख रहे हैं Jyoti's Yummy Kitchen। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए। सबसे पहले हमें पके हुए लाल टमाटर चाहिए। क्यूब्स में कटा हुआ हम पनीर ले लेंगे। बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में हमें कट करके रखना है ये। उबला हुआ आलू जिसको मैंने पीसेस में कट करके रख लिया है, बहुत ही बारीक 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 कटा हुआ हम प्याज ले लेंगे। और अब हम टमाटर को कट करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमें इस तरीके से चाकू से ऊपर का पार्ट कट करके रखना है। बहुत ही आराम से करेंगे हम इसको। और अब इसको हम इसका अंदर का गूदा निकाल देंगे। इस तरीके से हम चाकू से पहले कट कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आराम से करेंगे जिससे कि टमाटर टूटे नहीं। और अब हम किसी चम्मच से इसका सारा गूदा निकाल देंगे। इसको किसी हम बर्तन में रख लेंगे। इसी तरीके से हमें सभी टमाटर करके रख लेना है दोस्तों। ये देखिए, तो आइए दोस्तों, हम सभी टमाटरों को ऐसे ही खाली करके रख लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सभी टमाटर को मैंने अंदर से खाली करके रख लिया है। इनको हम उल्टा करके रखेंगे। और ये जो हमने पल्प निकाला था, इनको हम फेंकना नहीं है दोस्तों। इसी से हम gravy तैयार करेंगे। इसमें एक टमाटर हम और ऐड कर लेंगे। चार पाँच कलियाँ हम इसमें लहसुन की ऐड करेंगे और एक ग्राइंडर में हम इसका बहुत ही महीन पेस्ट तैयार कर लेंगे, एकदम स्मूथ। आइए दोस्तों, हम अगले स्टेप की तरफ़ चलते हैं। एक कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल को गर्म करेंगे। एक चम्मच के लगभग जीरा, दो तेज पत्ते और बारीक कटी हुई हम इसमें हरी मिर्च को भी ऐड करेंगे दोस्तों। ये देखिए, आंच को हम मीडियम लो फ्लेम पे रखेंगे जिससे कि ये मसाले जले नहीं। और अब इसमें हम दोस्तों बारीक कटा हुआ प्याज को भी ऐड करेंगे।
हम यहाँ पे स्टफिंग की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का हल्का ही भूनना है बस। और अब इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे हम। आधा चम्मच के लगभग हम इसमें धनिया पाउडर को ऐड करेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दोस्तों हल्दी पाउडर आधा चम्मच। और अब इसमें हम एक चम्मच भर के ऐड करने वाले हैं दोस्तों शाही पनीर मसाला। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका, इसको आप जरूर ऐड कीजिएगा। और कोई गरम मसाला हम इसमें ऐड नहीं करेंगे दोस्तों। और अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर को भी ऐड कर लेते हैं आधा चम्मच। दोस्तों जब भी आप कोई भी सब्जी बनाते हैं तो आप जितनी भी क्वांटिटी में आप बना रहे हैं उसी हिसाब से आप सभी मसालों को ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दोस्तों एक चम्मच गाढ़ा दही। गैस को मीडियम लो फ्लेम पे करेंगे और एकदम चलाएंगे हम इसको, जिससे कि दही फटे नहीं। बहुत ही ध्यान से करना है ये हमें। और अच्छे से इसको हमें मसाले में भून लेना है। अब इसमें हम दोस्तों थोड़ा सा नमक को ऐड करेंगे स्वादानुसार। ये देखिए, बस अब इसमें हम सबसे पहले क्यूब्स में कटा हुआ आलू ऐड कर लेंगे दोस्तों और लगातार हम इसको चलाते रहेंगे। और अब इसमें क्यूब्स में कटा हुआ हम पनीर को भी ऐड कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार स्टफिंग तैयार हो रही है दोस्तों। इन सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जिससे कि सभी मसाले आपस में मिल जाएं। और अब लास्ट में दोस्तों हम फिर से एक चम्मच के लगभग शाही पनीर मसाला को ऐड करेंगे। लास्ट में हम इसको फिर से इसलिए ऐड कर रहे हैं जिससे कि इसका फ्लेवर बना रहे दोस्तों, तो इसलिए ऊपर से हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया को भी ऐड करेंगे। तो तैयार है दोस्तों बहुत ही मज़ेदार स्टफिंग। जो हमने तेज पत्ते डाले थे दोस्तों उनको हम निकाल देते हैं। अब इनका कोई काम नहीं है, सारा फ्लेवर इसमें आ चुका है। तो अब इसको हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। आइए दोस्तों हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। एक कढ़ाई में हम एक चम्मच के लगभग कुकिंग ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे पहले। फिर इसमें हम टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे जो हमने तैयार करके रखा था।
और इसको भी हम अच्छे से भूनेंगे दोस्तों, जिससे कि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। और थोड़ा सा इसमें हम पानी को भी ऐड करेंगे दोस्तों। जैसी भी आपको gravy रखनी है, आप उसी के हिसाब से पानी को इसमें ऐड कर सकते हैं दोस्तों। आधा चम्मच के लगभग हम इसमें लाल मिर्च पाउडर को ऐड करेंगे और एक चम्मच के लगभग हम इसमें पनीर मसाला को भी ऐड करेंगे और स्वादानुसार हम इसमें नमक को ऐड करेंगे। और अब दोस्तों हम इसमें ऐड करने वाले हैं बहुत थोड़े से चीनी के दाने। इससे क्या होता है दोस्तों, टमाटर में जो खट्टापन होता है वो दूर हो जाता है और बहुत ही टेस्टी gravy बनके तैयार होती है। तो अब हम इसको एक साइड में रख देते हैं। आइए हम टमाटरों में स्टफिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, टमाटर में जो अंदर पानी होता है वो सारा पानी इसका निकल चुका है, क्योंकि मैंने सभी टमाटरों को उल्टा करके रखा हुआ था। जब भी आप stuffed tomato बनाएं तो टमाटरों को उल्टा करके जरूर रखें दोस्तों। और इसमें हम इस तरीके से स्टफिंग भर लेते हैं। अच्छे से दबाते हुए हम इसको भरेंगे इसमें। ये देखिए दोस्तों, इसी तरीके से हम सभी टमाटरों को स्टफ्ड करके रख लेते हैं दोस्तों। तो ये लीजिए दोस्तों, सभी टमाटर तैयार हैं। आइए अब इनको हम gravy में ऐड करेंगे। Gravy हमारी अच्छे से पक चुकी है। थोड़ी सी काली मिर्च हम इसमें ऐड करेंगे। काली मिर्च का टमाटर में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है दोस्तों। और अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। आराम से हम सभी टमाटर इसमें ऐड कर लेंगे दोस्तों। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है ये दोस्तों, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। पाँच मिनट के लिए हम इसको ढके रखेंगे और बीच में खोल खोल के देखेंगे। जब तक कि सॉफ्ट नहीं हो जाते तब तक हम इनको पकाएंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, आइए हम चेक कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, टमाटर फटना शुरू हो चुके हैं, यानी कि टमाटर अच्छे से पक चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। आप इसी तरीके से चेक कीजिएगा। और अब इनको हम थोड़ी देर के लिए और ढकेंगे और फटाफट से हम इनकी प्लेटिंग करेंगे दोस्तों। तो ये लीजिए दोस्तों, stuffed tomato लाजवाब टमाटर तैयार हैं। है ना कितना रेस्टोरेंट वाला लुक। बहुत ही अच्छी तरीके से हम इसको प्रेजेंट करेंगे जिससे कि खाने वाला टूट पड़ेगा। बहुत ही लाजवाब टमाटर हैं ये, जरूर ट्राई कीजिएगा। थोड़ी सी हम इसमें क्रीम को भी ऐड करेंगे। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। अगली न्यू रेसिपी लेकर हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।